हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। दोस्तों अभी आपने Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। KGMU नर्स न्यूज़ 2021, जी हां दोस्तों, आज की दो सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है, KGMU और UPNHM SGPGI। तो दोस्तों दो सबसे बड़ी खबर इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। साथ ही यहाँ पे जो है वार्निंग दी गई है 17 अगस्त धरना प्रदर्शन। तो दोस्तों क्या है पूरी इन्फॉर्मेशन, क्या है मुद्दा, पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ, इसके बाद दोस्तों मैं आपको जो है पूरी इन्फॉर्मेशन, पूरी न्यूज़ इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो बिल्कुल दोस्तों हमारे साथ बने रहिए। आज 13 जुलाई की सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है जो कि आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग प्रूफ देख सकते हो यहाँ पे ऊपर लखनऊ सिटी मेन पेज और जिसमें 13 जुलाई 2021 और नीचे देखिए तो यहाँ पे जो है अमर उजाला, शासन प्रशासन और कर्मचारी, लखनऊ, मंगलवार 13 जुलाई 2021, पेज नंबर 3 पर आपको पूरी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल ऑफिशियली मिलेगी, जो कि नीचे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। बेरोजगारों ने घेरा सीएम आवास, गिरफ्तार उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया। इसके बाद जो है नीचे आप लोग देखिए, मांग पूरी नहीं हुई तो पेट के बल लेटकर सीएम से मिलने जाएंगे। और इसके बाद जो है यहीं पर आपको नीचे मिल जाएगी, एक नर्स का गृह जिले में हुए तबादले का मुद्दा उठाया। तो दोस्तों इस वीडियो में दो सबसे बड़ी खबर देने वाले हैं जो कि मैंने आपको प्रूफ दिखा दिया है। तो चलिए सबसे पहले जो है यहाँ पे KGMU की सबसे बड़ी न्यूज़ यहाँ पे देख लो, आपके लिए सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। ऊपर आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, मांग पूरी नहीं हुई तो पेट के बल लेट कर सीएम से मिलने जाएंगे। ये दोस्तों आज की सबसे बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है। लखनऊ किंग जॉर्ज चिकित्सा विश्वविद्यालय के गैर शैक्षणिक कर्मियों ने SGPGI के समान वेतन एवं भत्ते की मांग तेज कर दी है। KGMU कर्मचारी परिषद ने इसे लेकर सोमवार को प्रमुख सचिव को पत्र भेजा। परिषद के अध्यक्ष प्रदीप गंगवार के अनुसार अगस्त अगर अगर 17 अगस्त तक मांग पूरी नहीं हुई तो वे पेट के बल लेट कर मुख्यमंत्री तथा चिकित्सा शिक्षा मंत्री से मिलने जाएंगे। परिषद के उपाध्यक्ष अतुल उपाध्याय के अनुसार अगर कर्मचारी परिषद अध्यक्ष के साथ इसकी वजह से कोई अप्रिय घटना घटित होती है तो इसकी संपूर्ण जिम्मेदारी शासन प्रशासन की होगी। तो इसमें दोस्तों आपको बता दें, यहाँ पे जो KGMU कर्मचारियों की पीजीआई के समान वेतन मान की मांग की है। तो यहाँ पे दोस्तों जो KGMU है, नॉन टीचिंग KGMU नॉन टीचिंग कर्मचारी जो हैं, नॉन टीचिंग एम्प्लॉय, इन्होंने जो है SGPGI के समान वेतन और भत्ते की मांग की है। इसको इसके लिए इन्होंने ने समय दिया है, बोला इन्होंने बोला है कि 17 अगस्त तक मांग पूरी नहीं हुई तो वे पेट के बल लेट कर मुख्यमंत्री तथा चिकित्सा शिक्षा मंत्री से मिलने जाएंगे। तो अभी जो यहाँ पे इन्होंने डेट रखी गई है, इन्होंने डेट रखा है 17 अगस्त रखी गई है। तो उन्होंने बोला है कि 17 अगस्त तक जो है मांगी पूरी नहीं की जाएगी तो हम जो है पेट के बल लेट कर सीएम योगी आदित्यनाथ से मिलने जाएंगे। और इसमें अगर कोई अप्रिय घटना होती है तो इसके जो जिम्मेदार हैं मुख्यमंत्री, शासन प्रशासन होंगे। तो ये सबसे बड़ी खबर आज की निकल के आ रही है, जो कि दोस्तों 13 जुलाई सबसे बड़ी खबर है। चलिए दोस्तों दूसरी सबसे बड़ी खबर देख लेते हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से मिलेगी। इसके बाद यहाँ पे देखिए दूसरी सबसे बड़ी खबर जो कि ट्रांसफ़र से निकल के आ रही है, जो यहाँ पे ट्रांसफ़र का मुद्दा है इसको लेकर निकल के आ रही है। एक नर्स का गृह जिले में हुए तबादले का मुद्दा उठाया अमर उजाला ब्यूरो। लखनऊ स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी एक नर्स का गृह जिले में तबादला करके फंस गए हैं। लगभग 90% महिलाओं वाले नर्सिंग संवर्ग का संगठन राजकीय नर्सेज संघ ने इस मामले को स्वास्थ्य मंत्री तक पहुंचाया है। स्वास्थ्य महानिदेशालय ने देवरिया में तैनात एक नर्स का तबादला 24 जून 2021 को उसके स्वयं के अनुरोध पर जिला महिला चिकित्सालय गोरखपुर किया है, जबकि संवर्ग की अन्य नर्स लंबे समय से गृह जिले में तैनाती की मांग कर रही हैं। राजकीय नर्सेज संघ के महामंत्री अशोक कुमार का कहना है कि नर्सिंग संवर्ग में 90% महिलाएं हैं। यदि महिलाओं को स्वयं के अनुरोध पर गृह गृह जिला मिल जाए तो वह और अधिक मनोयोग से मरीज की देखभाल कर सकेंगी, लेकिन शासन स्तर पर इस मामले की सुनवाई नहीं हो रही है। उन्होंने कहा कि चिकित्सक संवर्ग में लेवल वन से लेवल थ्री तक के गृह गृह जिले में तैनाती का शासनादेश 18 दिसंबर 2020 को किया गया है, मगर नर्सिंग संवर्ग को समूह खा में होने के कारण गृह जिले में तैनाती का लाभ नहीं दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि यदि डॉक्टरों को बेहतर सेवाएं देने के लिए गृह जिले में तैनाती का लाभ दिया जा सकता है तो फिर 90% महिलाओं वाले संवर्ग को इसका लाभ क्यों नहीं दिया जा रहा है। इस संबंध में कुमार ने अपर मुख्य सचिव चिकित्सा स्वास्थ्य महानिदेशक से भी नर्सों को गृह जिला में तैनाती देने की मांग की है। साथ ही सिर्फ एक नर्स का चुपचाप तबादला करने की जानकारी दी है। महानिदेशक चिकित्सा स्वास्थ्य डॉक्टर डी एस नेगी का कहना है कि विशेषज्ञ चिकित्सकों के लिए गृह जिले में तैनाती का प्रस्ताव है। इस आदेश के बाद कोशिश होगी कि नर्सों को भी गृह जिले में तैनाती मिल सके।
ऊपर आप लोग देखिए यहाँ पे जो है राजकीय नर्सेज संघ ने इस मामले की जानकारी स्वास्थ्य मंत्री तक पहुंचाई है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको बता दें, मैंने जो है आपको इस वीडियो में देखिए सबसे बड़ी खबर बता दें तो KGMU है ना, KGMU वेतन और भत्ते की मांग की है। किसके थ्रू? जो यहाँ पे SGPGI हैं इनके समान जो है इन्होंने वेतन और भत्ते मांगा है, जो कि 17 अगस्त इन्होंने डेट रखा है। 17 अगस्त तक मांगे पूरी नहीं हुई तो पेट के बल लेट कर सीएम योगी आदित्यनाथ से मिलने जाएंगे। और दोस्तों इस वीडियो में दूसरी सबसे बड़ी खबर मैंने जो है आपको दिया है, जैसे कि यहाँ पे जो स्वास्थ्य विभाग में जो गृह जिले में तबादले का मामला फंस गया है, इसमें क्या हुआ, जो 90 फीसदी महिलाएं जो कि नर्स हैं उन्हें होम डिस्ट्रिक्ट में अलॉटमेंट नहीं दी जाती है। और यहाँ पे जो एक महिला नर्स हैं उन्हें होम डिस्ट्रिक्ट देवरिया में जो यहाँ पे अलॉटमेंट है जारी कर दी जाती है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए, स्वास्थ्य महानिदेशालय ने देवरिया में तैनात एक नर्स का तबादला 24 जून 2021 को उसके स्वयं के अनुरोध पर जिला महिला चिकित्सालय गोरखपुर किया है। तो उनके स्वयं जो यहाँ पे होम डिस्ट्रिक्ट है उसमें इन्होंने जो है तबादला तबादला कर दिया है। तो इसको लेकर दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है। और इसमें जो है बोला जा रहा है कि जो डॉक्टर्स हैं उन्हें अगर होम डिस्ट्रिक्ट अलॉट किया जाता है तो हमें जो नब्बे फीसद महिलाएं हैं जो नर्स हैं उन्हें होम डिस्ट्रिक्ट अलॉटमेंट क्यों नहीं जारी किया जाता। इसको लेकर दोस्तों सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है। अभी यहाँ पे पूरी न्यूज़ आप लोग रीड भी कर सकते हैं और मैंने इस वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दिया है। दोस्तों अगर बाई मिस्टेक कोई गलती हो गई हो, न्यूज़ पढ़ने में कोई मिस्टेक हो गई हो, उसे माफ़ करना, ठीक है। Thank you दोस्तों, पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और Job India चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ ही बगल का बेल आइकन घंटा भी प्रेस कर देना। ऑफिशियली जो यहाँ पे नोटिफिकेशन है, जैसे मैं वीडियो डालूंगा आपके पास जो है नोटिफिकेशन चली जाएगी। तो जल्दी से जो है Job India चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.